I want to go across to Jawahar Yadav, spokesperson in the Haryana BJP, officer on special duty to Chief Minister Khattar. Yadav साहब, ये India Today की दिलेर इन्वेस्टिगेशन दिखाती है कि कई सारे दंगाइये उनके परिवार वाले जहां पे दंगा हुआ उसके नजदीक पहाड़ों पे छिपे हुए हैं। ये अब सच पूरे देश के सामने है। हमारे ड्रोन कैमराज में, हमारे स्टिंग कैमराज में, हमारे ओपन कैमराज, तीनों तरह के कैमराज पे कैप्चर है। सबसे बड़ा सवाल आपसे ये है कि अगर हमारी जो खुफिया जर्नलिस्ट हैं, इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर्स हैं, उनकी टीम वहां पहुंच सकती है, तो सर आपकी पुलिस क्यों नहीं पहुंच पाई है? अब तक ये दंगाई खुले क्यों घूम रहे हैं?
नहीं, देखिए, आपकी बात कुछ हद तक ठीक होगी, पूर्णतः ठीक नहीं है। आ, पहला दंगा ऐसा है, देश का दंगा नहीं होना चाहिए था। दंगे से पूर्व हमने 1000 पुलिसकर्मी वहां भेजे अन्य स्टेट से, जिलों से, कि जिससे एक एहतियात के तौर पर कि ऐसी स्थिति उत्पन्न ना हो। इसके बाद भी कांग्रेस का पूर्व सुनियोजित और साइबर क्राइम करने वाले ये सब ने मिलकर उसको इतना किया कि उसमें हमारी उस समय व्यवस्था खराब हुई। परंतु उसके बाद भी देश के दंगों के इतिहास में ये पहली घटना है जिसपे तुरंत कुछ घंटों बाद काबू पा लिया गया। उसके बाद आप ये कहते हैं कि पुलिस ने कार्य नहीं किया, 176 लोगों को अरेस्ट किया है, तिरानवे एफआईआर हो चुकी है। धीरे धीरे हम उस तरफ बढ़ रहे हैं। और मैं कहता हूं, आज मेरे मित्र और छोटे भाई बैठे हैं दीपेंद्र हुड्डा जी, इनकी पार्टी के नेताओं ने ऐसे बयान दिए और ये कहा गया कि कुछ लोगों को हम प्याज की तरह फोड़ देंगे। उस मामन खिलाफ, मामन खान के खिलाफ इन्होंने क्या कार्रवाई की? हमारे लिए तो मजबूरी ये थी कि वो जो बयान दिया गया था वो विधानसभा में दिया गया था, परंतु इन तो पार्टी के नेता थे। और आज एक और मजेदार चीज बताता हूं, निश्चित रूप से मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूं, एक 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 मिनट, एक मिनट, हाँ मैं उसी पे उसी पे जवाब दे रहा हूं राहुल जी, उसी पे जवाब दे रहा हूं, उसी पे जवाब दे रहा
नहीं, आप मेरे, आप पॉलिटिक्स को एक मिनट किनारे कीजिए ना सर। मैं तो आपसे लॉ एंड ऑर्डर, जवाहर जी, मैं आपसे लॉ एंड ऑर्डर का सवाल पूछ रहा हूं, मैं आपको अपनी इन्वेस्टिगेशन के बारे में पूछ रहा हूं। आप मेरा सवाल, मेरा मे, मे, विनम्रता से सर मेरा सवाल सुन लीजिए, उसका जवाब दीजिए, पॉलिटिक्स बाद में करते हैं। इस वक्त Nuh में कुछ पहाड़ों पे दंगाइये छिपे हुए हैं। India Today और आज तक के कैमरे ने उन दंगाइयों को कैप्चर किया है। वो वहां पे पूरा ठिकाना बनाए बैठे हैं, तारपुलिन भी है, पलंग भी है, चाय पानी उनका वहां पे चल रहा है। पुलिस आती है, पुलिस को आता देखते हैं, वहां से भाग जाते हैं। मेरा सबसे बड़ा सवाल जवाहर साहब आपसे ही है, आप ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी हैं खट्टर साहब के, अब तक आपकी पुलिस ने दंगाइयों के ठिकानों पर छापे क्यों नहीं मारे हैं सर?
हूं। नहीं नहीं, आपके आपको मैं फिर मैं मेरा मैं भी इतनी आग्रह से और निवेदन से कहता हूं, आपका ये कहना कि अब तक पुलिस ने कार्रवाई क्यों नहीं की है, अगर पुलिस ने कार्रवाई नहीं की होती तो 176 लोग अरेस्ट नहीं होते।
इसके अलावा 126 लोग और हैं जिनको एहतियात के तौर पर पकड़ा हुआ है, यानी कि एक सौ छिहत्तर लोग हैं जो गिरफ्तार हो चुके हैं और 126 लोग हैं जो एहतियात के तौर पर पकड़े हुए हैं जिन पे इन्वेस्टिगेशन चल रही है। यानी कि पुलिस तो अपना काम कर रही है। अब आपका कहना है ये है कि जहां पर आप पहुंचे वहां पुलिस क्यों नहीं पहुंची, आपका सवाल ये है। हम इस पे कदम बाय कदम बढ़ रहे हैं और ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, आपके जिम्मेवार चैनल है, कि एक भी अपराधी किसी भी कीमत पर छुटेगा नहीं, चाहे वो कोई भी हो, चाहे किसी भी प्रकार की घटना हो। हम संप्रदाय और समुदाय देखकर, अ, कानून की, अ, वो डंडा नहीं चलाते। जो भी अपराधी है, जिसने भी कोई गुनाह किया होगा, किसी कीमत पर बख्शेंगे नहीं। और ये मैं खुद कहता हूं कि एक समय बाद पुलिस ने बहुत जल्दी ऐसे सांप्रदायिक दंगों को संभाला। फिर मैं एक, आप कहेंगे राजनीति नहीं की है, मैंने कुछ घटनाएं अपनी आंखों से देखी है। मैं नई दिल्ली में रहता था, उन्नीस सौ चौरासी मेरी आंखों के सामने हुआ, तीन दिन पुलिस को कंट्रोल करने में मेहनत करनी पड़ी, फौज उतारनी पड़ी, तब तीन दिन लगे थे।
सर, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि सीआईडी की रिपोर्ट आई, हमने उसको India Today पे दिखाया, आपने देखा होगा अगर आप स्टोरी को ट्रैक कर रहे हैं, और आपको करना भी चाहिए क्योंकि आपके डायरेक्ट का मामला है।
ऐसे ही ऐसे जी
उसमें कहा कि आठ दस दिन पहले हमने स्थानीय प्रशासन को और राज्य की पुलिस को यह जानकारी दी थी कि इस तरह का कम्युनल दंगा हो सकता है, मोबिलाइजेशन चल रही है, ये बड़ा खतरनाक है। और दो तीन दिन पहले तो खुलेआम social media पर बाकायदा पब्लिक में वीडियो पोस्ट किए जा रहे थे। और जब ये दंगा हुआ शुरुआत में आपके होमगार्ड वहां पे तैनात थे, रैपिड एक्शन फोर्स की टुकड़ी दो किलोमीटर दूर थी, उसको किसी ने डिप्लॉय नहीं किया। बगैर हथियारों के home guard, not even armed police, ये कैसे हो सकता है? आप तैयार क्यों नहीं थे दस दिन पहले? अगर सीआईडी ने बताया कि दंगा हो सकता है, खतरनाक स्थिति है, तैयारी क्यों नहीं की आपने अच्छे से?
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। इसमें थोड़ा सा मैं आपको संशोधित करूंगा। होमगार्ड नहीं थे, एक हजार पुलिसकर्मी अन्य जिलों से मेवात में गए थे, इसी घटना को ध्यान में रखते हुए कि इसी एहतियात को बरतने के लिए कि वहां कोई दुर्घटना घट सकती है। पर मैं फिर कह रहा हूं, वो दुर्घटना इतनी प्लानिंग थी, कहीं ना कहीं कोई चूक तो हुई है तभी ये दुर्घटना घटी है। परंतु उसका मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूं, क्योंकि यहां रिटायर्ड डीजीपी भी बैठे हैं उत्तर प्रदेश के, कि ऐसी सांप्रदायिक घटना को जितनी जल्दी Haryana के पुलिस के कर्मचारियों ने, सीआरपीएफ ने, आरएएफ ने कंट्रोल किया है, और सबसे तेजी से जो केंद्रीय एजेंसी भी अगर कहीं पहुंची है तो मुझे लगता है वो Nuh में पहुंची है।